हेलो एवरिवन, CTS Education के YouTube चैनल में आपका स्वागत है, मैं आलोग कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आज का टोपिक हम लोग का है कि C++ का हिस्ट्री क्या है, C++ का हिस्ट्री क्या है और एक और क्वेशन हम लोग देखांगे कि C और C++ में डिफरेंस क्या है, तो दो टोपिक आज कवर के जाएगा इस वीडियो में C++ का हिस्ट्री क्या है और C++ में क्या डिफरेंस है, तो सबसे पहले हम लोग देखांगे C and C++ C and C++ का जो अभिस्कार हुआ, उकब हुआ, C का अभिस्कार आपको हुआ है 1972 में डेनिस डिची के द्वारा and C++ का अभिस्कार हुआ है 1980 में बजारने एस्ट्रोस ट्रप के द्वारा, तो आठ सल का डिफरेंस है देखिए, पहले आया है C और बाद में आया है C++ प्लस ठीक है तो अनाई 180 में बजारने एस्ट्रोस ट्रोप के द्वारा, C++ का अभिस्कार किया गया था at Bell Laboratory अमेरिका में ठीक है, at and t यहाँ पर जो हाना अमेरिका में एक जगह है, लेब है वहाँ पर इसकार किया था 1980 में, 1922 में C का विसकार भी यहीं पर किया था Bell Laboratory में और C++ का विसकार भी यहीं पर किया गया और at and t का full form जो होता है, आपको होता है American telephone and telegraph company, American telephone and telegraph company, आया देखते हैं, history, C का history क्या है, C++ का history क्या है, इसमें चपाच को point मैंने नोट किया है, इससे देख लेंगे के करके, सबसे पहला कि C++ एक programming language है, C++ एक programming language है, जिसमें हम लोग किसी भी प्रोग्राम को develop कर सकते हैं, coding कर सकते हैं, second point, it was developed in 1980, by बजारने अस्ट्रोस ट्रप, बजारने अस्ट्रोस ट्रप, at Bell Laboratory of AT&T located in USA, अमेरिका में एक Bell Laboratory है, जिसका नाम है AT&T, और AT&T का full from फिर से बोलते हैं, AT&T का full from American telephone and telegraph, अमेरिकान telephone and telegraph, third point है, बजारने अस्ट्रोस ट्रॉप इज नोन एज, दा फादर अफ C++, C++ objective point अभिव से दोनों पूसन important है, C++ का development, कब और किसके दोबरा किया गया था, और C++ का founder या father किसे कहता है, तो बजारने अस्ट्रोस ट्रॉप is the founder of C++, next point है, C++ is the enhanced name of C, C का enhanced यानि कि C में कुछ ज़्यादा अभिसकार coding का किया गया, house coding को add कर दिया गया, और C को next version, enhanced version C++ हो गया, क्योंकि इसका जो first name था, the first name of C++ is C with class, एक new features जोड ज़्याद गया, C के साथ class, तो वो क्या हो गया हमारा, C++, that means कि C++ में class का बहुत ही important है, class पर ही, और different करता है class कैसे create करेंगे, और कितने class create करेंगे, ठीक है, तो यह हो गया हमारा next point, next point है, last point, C++ is a programming language, is called superset of C, C++ superset of C कहलाता है, it means, any valid C program is also valid in C++ program, यादि C++ C का superset है, यह हमारा C programming है, तो C++ यह हो जाएगा, C++, that means कि C++ के अंदर में C आ रहा है, तो she is the subset of C++ and C++ is the superset of C, यह पार फिर से founder या father of C++ कहाता है, C++ C का enhanced name है, और first जो नाम था C++ का हो था, C with class, and last one कहा रहा है, कि C++ programming is called a superset of C, इसका मतलब भी हो गया, कि C++ के अंदर में समाहीत है, एक्जामपल में जैसे कि यह हमारा हो जाता है, C, C, तो यह हमारा हो गया, C++, तो इसको हम लोग कहेंगे, C++ is the superset of C, या इसका उल्टा कहेंगे, C is the subset of C++, तो उम्मीद हैं कि इसका background आपको समझ में आ गया होगा, 3-4 point है, कि इससे बजारने astro stop के द्वारा बेल अवरेक्टर में इसका invention किया गया था, निसा वसी में, founder of C++ क्या कौन है, तो बजारने astro stop है, C++ का enhanced name, sorry, C का enhanced name, C++ है, एंड जो C++ का पहला नाम था, वो C with class था, और C++ superset हैं, C का, तो यह इसका background होगी है, C++ का, अब आगे हम लोगा यह question और है, जो से देखते हैं, difference between C and C, आगे देखते हैं, difference between C and C++, C पहले यहां पर C को लिया गया है, और यहां C++ को, पहला जो point है, C flow procedural style programming, जबकि C++ multi-paradding में है, multi-paradding काने का मतलब है, कि more than one, यहां पहले दिया वहाँ, it supports both procedural and object-oriented parading में, याने कि यह object-oriented को भी support करता है, और procedural को भी support करता है, इसलिए इसे multi-paradding में भी का सकते हैं, next point है, data is less secure in C and data is more secure in C++, क्यों, क्योंकि इसमें data hiding नहीं कर सकते हैं, C में data hiding को नहीं कर सकते हैं, जबकि C++ में data को hiding किया जा सकता है, इसलिए जिसमें hide कर सकते हैं, वो more secure होता है, जिसमें hide नहीं कर सकते हैं, वो less secure होता है, next point, in C, scanf and printf are mainly used for input and output, C language में scanf को input के लिए और printf को output के लिए use किया आता है, जबकि C++ में cin, cin है cin, जिसे input के लिए use किया जाता है, और count, c-o-u-t, count जो है न, आपको output के लिए use किया जाता है, scanf के लिए हो गया cin, और printf के बदल हो गया c-o-u-t, यह आपको c++ में use किया आता है, file extension in c is .c, c का जो file extension होता है, वो .c होता है, .c क्या है, आप चाल लिए, file कई तरह के होता है, तो सभी file का एक पहचान होता है, उसी को file extension काहता है, जैसे c के लिए .c हो गया, आपको c++ के लिए .cpp हो गया, .pdf के लिए .pdf होता है, jpg के लिए .jpg होता है, आपको docs के लिए .ppt के लिए .pptx होता है, तो यह जो होता है extension जो name होता है, वो यह पहचानने के काम आता है, यह file किस type का है, तो यह होता हमारा extension है, यहाँ पे c++ का extension है .cpp है, इसे बहुत important है, ध्यान रखेंगे, अबजेक्टि में पुछा जा सकता है, next point है, c does not support inheritance, inheritance जो है एक property होता है, जो एक class का property उसके subclass में आ जाता है, उसे inheritance करते हैं, जैसे किसी generation का, एक generation का property होता है, उसके next generation में आ जाता है, उसी को inheritance property करते हैं, और c++ support inheritance, c support नहीं करता है, जबकि c++ support करता है, next point है, वह हम देख चुके हैं, पहले c is a subset of c++, c is a subset of c++, तिया हो गया हमारा c++, और हो गया c, c है subset c++ का, और इसका ultra यहां पका देंगा, c++ is the superset of c, and last point है, operator overloading is not possible in c, operator overloading is possible in c, इसमें operator को overload कर सकते हैं, जबकि इसमें operator को overload नहीं कर सकते हैं, तो यह basic difference c और c++ का दिया हुआ है, operator overloading आगे पढ़ना है, आगे बताएंगे इसके detail में, तो इसलिए, इसको यहां पे, आप c और c++ का difference के रुप में याद राख सकते हैं, कि c++ में operator overloading support करता है, जबकि c में support नहीं करता है, operator overloading हम लोग आगे, next video में देखेंगे, तो इससे देख करके, और notes जरूर बनाने, इसका PDF link description में दिया गया है, पेडिया डाउनलोड आरके इसको जरूर पढ़ें, धन्यवाद.